समझ गए? यहाँ पर बात टेक एक ही रहेगा, सिंपल टेक एक ही रहेगा। जैसे मैंने अभी ऑडियो रिकॉर्डिंग स्टार्ट करा, मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो दोस्तों नमस्कार, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे बहुत ही अमेजिंग फैक्ट के बारे में। अब मैं यहाँ पर रुक जाऊंगा। फैक्ट नंबर वन, क्या आप जानते हैं कि क्यों ये होता है ऐसा? सो गाइज, अपने ऑडियो को रिकॉर्ड करते वक्त यानी voice over करते वक्त ना जाने कितनी परेशानियां आती हैं। आप बोलते वक्त रुक जाते हैं, अटक जाते हैं, स्क्रिप्ट को अच्छे से पढ़ नहीं पाते हैं, साथ ही साथ बोलते वक्त आप हाँफने लगते हैं, जिसकी वजह से होता क्या है कि आपकी श्वास की जो आवाज़ें हैं वो रिकॉर्ड हो जाती है और वो बहुत ही ज़्यादा इरिटेटिंग लगती है आपकी ऑडियो में। इसको कैसे रिमूव करें या फिर इसको कैसे हटाएं नेचुरली प्लस ऑडियो एडिटिंग के दौरान। तो आज की ये वीडियो बहुत ही छोटी सी होने वाली है, लेकिन बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियो होगी, क्योंकि दोस्त ये जो चीज़ होती है ना, जो मैंने अभी बताया आपको सारी चीज़ें, ये ऐसी चीज़ें हैं रियली दोस्तों, ये ऐसी चीज़ें जो आपकी voice over को बहुत ही ज़्यादा बिगाड़ सकती है, बहुत ही बड़े स्केल पर बिगाड़ सकती है। जी हाँ, अगर ये सारी चीज़ें आप सही से नोटिस नहीं करते हैं तो आपकी voice over बिगड़ सकती, खराब हो सकती है। तो चलिए आज की इस वीडियो में इसी के बारे में बात करने वाले हैं। साथ ही साथ इस वीडियो के लास्ट तक आपको ये भी पता चलेगा कि फैक्ट शॉर्ट videos ke liye कैसे फास्ट स्पीडली अपने voice को रिकॉर्ड कर सकते हैं या फिर उसे बेसिकली एडिटिंग के दौरान फास्ट कर सकते हैं। जो भी कुछ है सारी चीज़ें आज की इस वीडियो में समझेंगे। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम पीयूष है और आप सभी लोगों का स्वागत है इस क्रिएटर सपोर्ट यूट्यूब चैनल पर। यहाँ पर मैं करीबन एक दो तीन सालों से क्रिएटर्स को गाइड करता रहा हूँ और बहुत सारी चीज़ें सिखाता आ रहा हूँ। चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले समझते हैं कि आखिर ये चीज़ होती क्यों है और ये है क्या। तो इनिशियली जब कोई भी बंदा अगर किसी भी चीज़ को पढ़ रहा है तो वो उसे फ्लुएंटली नहीं कर पाएगा, अच्छे तरीके से लगातार उसे पढ़ नहीं पाएगा, उस चीज़ को कर नहीं पाएगा। तो उसके लिए आपको क्या करना चाहिए? तो उसके लिए मैं अपनी voice और videos में यही बोलता हूं कि आप सबसे पहले स्क्रिप्ट को समझो, स्क्रिप्ट को फील करो। अब आप कहोगे भाई साहब स्क्रिप्ट को कैसे फील किया जाता है यार? तो स्क्रिप्ट को फील आप तभी कर पाओगे जब आप उस स्क्रिप्ट को बार बार दोहराओगे, आप उस स्क्रिप्ट को बार बार पढ़ोगे, आप उस टॉपिक के बारे में रिसर्च करके अच्छे से चीज़ों को समझोगे और अंदर से, अपने अंदर से जब आप स्क्रिप्ट को लिखोगे ना, तो वो स्क्रिप्ट आपको फील दिला सकती है और आप उस स्क्रिप्ट के रिगार्डिंग बहुत सारी चीज़ें सीखोगे, समझोगे। उसके बाद जब आप voice over करने लगोगे ना मेरे दोस्त, तो बहुत अच्छे से आप voice over करते हो, आपको रुकावटें नहीं आएंगी। तो ये पहली चीज़ हो गई। दूसरा, हाँफने, हाँफने की अगर मैं अपनी आवाज़ को नेचुरली चेंज करने की कोशिश करूं और जब voice over करूं तो ऑब्वियस सी बात है कि हाँफने लगूंगा मैं। एक समय के बाद मेरी जो श्वास है, मेरा जो ब्रीथिंग है, वो भी रिकॉर्ड होने लगेगा। मेरी जो, तो इसको कैसे रिमूव करें? इसको रिमूव करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, अपने ऑडियो एडिटिंग सेक्शन पर जाकर हमें क्या करना पड़ेगा, उस पर्टिकुलर पार्ट को डिलीट करनी पड़ेगी। ये लेक्सिस ऑडियो एडिटर से होगा। इसको सबसे पहले आप देख लीजिए ये कैसे होगा, फिर मिलते हैं आपसे वीडियो में।
सो माय डियर फ्रेंड्स, मैं आ चुका हूँ अपने लेक्सिस ऑडियो एडिटर एप्लीकेशन पर। लेक्सिस ऑडियो एडिटर को कैसे यूज करना है, कैसे इसमें ऑडियो रिकॉर्डिंग प्लस एडिटिंग करनी है, इस पर मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखी है। इस वीडियो में आपको डिटेल में समझा रखा है कि कैसे आप फैक्ट वीडियो के लिए voice over को रिकॉर्ड और एडिट कर सकते हो। तो जाइए देख लीजिए इस वीडियो को ताकि आपको अच्छी से जानकारी प्राप्त हो सके। अब समझते हैं कि साइलेंस को रिमूव कैसे करना है और हमें अपने श्वास को कैसे रिमूव करना है। तो देखिए बीच में जो ये कुछ आपको यहाँ पर पार्ट्स जो गैप दिख रहे हैं ना, लाइक ये, लाइक ये, लाइक ये, ये सब क्या है, ये बेसिकली मेरी श्वास ही है। तो इसको मुझे रिमूव करना है। उसके लिए क्या करेंगे, मैनुअली, मैनुअली यहाँ पर देखिए आपको दो आइकन्स दिख रहे होंगे, एक ये और एक ये। ये दोनों बेसिकली है क्या कि इन दोनों के बीच में जो भी पार्ट रहेगा उस पार्ट में आप छेड़खानी कर सकते हैं, यानी उसको कट कर सकते हैं, एडिट कर सकते हैं, उसमें इफेक्ट ऐड कर सकते हैं, जो करना चाहते हैं वो कर सकते हैं, लेकिन इन दोनों के वो बीच में रहना चाहिए। तो इसलिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले तो उस हर एक पॉइंट को सेलेक्ट करते जाएंगे। जैसे इस पॉइंट को हमने सेलेक्ट कर लिया। अब क्या करेंगे, यहाँ पर आपको एक थ्री डॉट का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ से कट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, ये कट हो जाएगा। ठीक उसी प्रकार से जो जहाँ जहाँ आपको एक बार प्ले कर करके देखते रहना है, जहाँ जहाँ पे आपको लग रहा है कि श्वास भाई साहब रिमूव करनी है, वहाँ वहाँ पर इसको फटाफट से लाना है और आपको थ्री डॉट पर क्लिक करके कट करते जाना है। सो सिंपल। तो यही है चीज़ें, आपको सबसे पहले अच्छे से रिकॉर्ड करना है और एडिटिंग के दौरान उन हर एक पार्ट को रिमूव करते जाना है। समझ गए? अब बात यहाँ पर आती है कि सिर्फ ऑडियो एडिटिंग सीखने से ही आप कट कर दोगे तो आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, ऐसा बात नहीं है। जब आपकी श्वास जब रिकॉर्ड होती है ना ऑडियो voice over करने के दौरान, तो आपको एक चीज़ का और ध्यान रखना है कि जित आप सबसे पहले तो ये नोटिस कर लोगे धीरे धीरे कि मैं कितना देर के बाद जो बेसिकली मेरा श्वास है वो काफ़ी ज़्यादा बाहर निकल जाता है, जिसकी वजह से ऑडियो रिकॉर्ड हो जाती है। तो उस, उस टाइम में आपको थोड़ा सा गैप लेना है या फिर थोड़ा सा माइक से पीछे चले जाना है, उसके बाद फिर माइक पर आना है और फिर कंटिन्यू करना है। उसके बाद जब आप काटोगे ना उस पार्ट को, तो फिर उस पार्ट को जब आप काटते हो तो आपकी voice over में किसी भी प्रकार की परेशानी नहीं आएगी। तो इस चीज़ का भी ख्याल रखिएगा। जब आपको लगता है भाई साहब मैं अब हाँफने लगूंगा तो माइक से थोड़ा पीछे आ जाओ, और फिर जब आपको लगेगा कि नहीं भाई साहब अब नॉर्मल है तो फिर माइक के सामने नज़दीक चले जाओ और फिर से voice over को कंटिन्यू करो और वो वाला पार्ट कट कर देना। काटना कैसे, ये आपने देख लिया लेक्सिस ऑडियो एडिटर से। ये हो गई कि कैसे अपनी आवाज़ को लगातार सही तरीके से रिकॉर्ड करें और अगर वहाँ से रिकॉर्ड हो जाती तो उसे कैसे रिमूव करें, कैसे हटाएं। अब मेरे दोस्त यहाँ पर समझते हैं कि फास्ट कैसे बोलें, स्पीड में कैसे बोलें। तो उसके लिए आपको करना क्या पड़ेगा कि एक शॉर्ट videos है, शॉर्ट videos में ही आप फास्ट बोलोगे, साठ सेकंड की जो शॉर्ट videos होगी उसकी जब आप स्क्रिप्टिंग करते हो तो स्क्रिप्टिंग को आप तोड़ दो, तीन से चार पार्ट में तोड़ दो और रिकॉर्ड करो और स्पीड रिकॉर्ड करो। फिर वही मैं बता रहा हूँ, स्पीड रिकॉर्ड करो रुक जाओ, स्पीड रिकॉर्ड करो रुक जाओ, और ऑडियो एडिटिंग में सबको कट कट करके मिला दो।
समझ गए? यहाँ पर बात टेक एक ही रहेगा, सिंपल टेक एक ही रहेगा। जैसे मैंने अभी ऑडियो रिकॉर्डिंग स्टार्ट करा, मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो दोस्तों नमस्कार, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे बहुत ही अमेजिंग फैक्ट के बारे में। अब मैं यहाँ पर रुक जाऊंगा। फैक्ट नंबर वन, क्या आप जानते हैं कि क्यों ये होता है ऐसा? फिर मैं रुक जाऊंगा। फैक्ट नंबर टू, क्या आपने कभी इस जगह पर फोकस करा है कि आखिर ये चीज़ क्यों है, किस लिए बनाई गई है? फिर रुक जाओ। इससे क्या होगा कि आपकी जो श्वास की दिक्कत है वो भी सॉल्व हो जाएगी और फास्ट स्पीड भी रिकॉर्ड हो जाएगा। परफेक्ट। बाकी voice को कैसे परफेक्ट एडिट करना है, क्रिस्प कैसे बनाना है, इस पर मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखी है। ये वीडियो आपको मिल जाएगा, आई बटन पर जाओ और देख लो। And thank you so much यार इस वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए। अगर वीडियो जरा सा भी पसंद आया, आपको चीज़ें जेन्युइन लगी तो अभी लाइक कीजिए। बाकी हमें आपकी सपोर्ट की बहुत ही ज़्यादा आवश्यकता है तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करिए एंड कमेंट बॉक्स पर जाइए। कोई भी परेशानी होती है, कोई भी दिक्कत होती है तो कमेंट बॉक्स पर जाओ भाई साहब, लिख डालो। बाकी अप्रिशिएट करना चाहते हो तो भी कमेंट बॉक्स का सहायता ले सकते हो। बाय गाइस, बाय।